गुड मॉर्निंग तो आज के हमारे टॉपिक है different concept of national income ठीक है, ये सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक है। ठीक है, बहुत सारे स्टूडेंट को कंफ्यूजन होते हैं जीडीपी एट मार्केट प्राइस क्या होते हैं जीडीपी एट फैक्टर कॉस्ट क्या होते हैं, ये तो ऑलरेडी हम प्रीवियस लेक्चर में डिस्कस कर चुके हैं तो इसको हम यहाँ पे दोबारा डिस्कस नहीं करेंगे। और एनडीपी एट मार्केट प्राइस क्या होते हैं, ठीक है, और जीएनपी एट मार्केट प्राइस क्या होते हैं एनएनपी एट मार्केट प्राइस क्या होते हैं, इसी तरह जीडीपी एट फैक्टर कॉस्ट क्या होते हैं एनडीपी एट फैक्टर कॉस्ट क्या होते हैं जीएनपी एट फैक्टर कॉस्ट क्या होते हैं और ये किस तरह कैलकुलेट करते हैं N NNP at factor cost किस तरह हम कैलकुलेट करते हैं। ठीक है तो इनको हम वन बाय वन पढ़ेंगे और यहाँ पे मैंने साइन भी किया है डिप्रिसिएशन ठीक है, और I T means indirect tax S B S U B ठीक है subsidies and this plus sign addition and this minus sign subtraction और यहाँ पे G represent for gross and N represent for net ठीक है तो इससे क्या साइन आएगा ये हम बाद में डिस्कस करेंगे, ठीक है। अब आ जाओ जीडीपी एंड मार्केट प्राइसेस के ऊपर। जीडीपी के अंदर consumption investment and government expenditure plus net export क्या होते हैं? इंक्लूड होते हैं, ठीक। और ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट के अंदर हमेशा एक चीज़ और इंक्लूड होते हैं, वो है डिप्रिसिएशन को हमेशा हम क्या करते हैं? इंक्लूड करते हैं। डीईपी मींस डिप्रिसिएशन ठीक है? तो जब हम डिप्रिसिएशन को इंक्लूड करते हैं तो हमारे वैल्यू क्या आ जाते हैं? ग्रॉस वैल्यू आ जाते हैं। ठीक है? जब हम ग्रॉस यहाँ पे देखो, जब हम ग्रॉस टू नेट की तरफ़ चले जाते हैं, ठीक है? जब हम ग्रॉस वैल्यू से नेट वैल्यू जब हम निकालते हैं, ठीक है? तब हम डिप्रिसिएशन को क्या करते हैं? सब्ट्रैक्ट करते हैं। ठीक है? जब हम नेट वैल्यू से नेट डोमेस्टिक से, ठीक है, ग्रॉस डोमेस्टिक को निकालते हैं, तब हम डिप्रिसिएशन को क्या करते हैं? प्लस करते हैं। मींस कि ग्रॉस मींस पूरे एग्रीगेट एग्रीगेट चीज़ को हम निकालने के लिए टोटल वैल्यू को निकालने के लिए हम डिप्रिसिएशन को क्या कर देते हैं? इंक्लूड कर देते हैं, ठीक? इंक्लूड कर देते हैं। अगर हमें ग्रॉस से नेट वैल्यू को निकालना होते हैं तो हम उस चीज़, उस तब टाइम क्या करते हैं? डिप्रिसिएशन को एक्सक्लूड करते हैं, ठीक है? ये थे gross domestic product at market price, ठीक। अब इसके बाद ग्रॉस डोमेस्टिक से नेट डोमेस्टिक, ठीक है, ग्रॉस से नेट की तरफ़ आ जाते हैं। मींस की जीडीपी में से, जीडीपी में तो ये डिप्रिसिएशन क्या होते हैं? इंक्लूड होते हैं, ग्रॉस में इंक्लूड होते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक में आज पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, इसको ध्यान से देख लेना और समझ लेना। तो ग्रॉस से नेट की तरफ़ जब हम जाते हैं तो ये डीपी तो डीपी दोनों में सेम है, एमपी एमपी दोनों में सेम है, इसमें कोई मसला नहीं है, ठीक है।
ग्रॉस से नेट की तरफ जाते हैं तो हम यहाँ क्या पढ़ा था, ग्रॉस से जब हम नेट की तरफ चले जाते हैं तब हम डिप्रिसिएशन को क्या करते हैं, एक्सक्लूड करते हैं, ठीक है। Net means exact value, means कि डिप्रिसिएशन क्या होते हैं, वियर एंड टियर, जो एक्स्ट्रा मशीन के ऊपर खर्चा आपको लगे हो, लगा हुआ होते हैं एक साल के प्रोडक्शन के अंदर, तब कुछ खराबी होते हैं उसके ऊपर एक्स्ट्रा एक्सपेंसेस जो पड़ते हैं, उस चीज को जब हम नेट वैल्यू मीन्स की एग्जैक्ट वैल्यू जब हम निकालते हैं तो नेट डिप्रिसिएशन को हम क्या करते हैं, सब्ट्रैक्ट करते हैं, ठीक है। तो इसलिए इसको क्या करते हैं, माइनस साइन लगाते हैं। तो हम ग्रॉस से नेट वैल्यू को निकालते हैं तो डिप्रिसिएशन को क्या करते हैं, सब्ट्रैक्ट करते हैं, और जब हम नेट वैल्यू से ग्रॉस वैल्यू को निकालते हैं तब हम डिप्रिसिएशन को क्या करते हैं, प्लस करते हैं, मींस की ऐड करते हैं, ठीक। अब ये हो गया जी से एन, ठीक। अब हो गया ये एक ग्रॉस और नेट का तो हमने डिस्कशन कर लिया, ठीक, कर लिया कि नहीं कर लिया। अब आ जाओ डोमेस्टिक से, डोमेस्टिक से नेशनल की तरफ। अब हमने बोला था कि पहले तो हमने ग्रॉस और नेट वैल्यू के बारे में डिस्कस किया, ठीक। अब आ जाओ डोमेस्टिक से नेशनल, ये वैल्यू हो गया, इसका ये चीज समझ में आ गया ना आप लोगों को, ठीक है। इसके बाद हम डोमेस्टिक से नेशनल की तरफ जब चले जाएंगे, डोमेस्टिक वैल्यू हमारे पास जीडीपी है, ठीक है, हमें क्या निकालना है, ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट अब निकालना है, मींस की डोमेस्टिक से नेशनल, मींस की यहाँ पे फॉर एग्जांपल जितने भी ये कंट्री है, जितने भी गुड्स एंड सर्विसेज इसके अंदर प्रोड्यूस करते हैं उसे हम जीडीपी कहते हैं, ठीक है। बाहर से हमारे लोग जितने भी बाहर हमारे कंट्री के लोग बाहर जाके काम करते हैं, जहां हमारे फैक्टर्स जो बाहर प्लांट जो लगाए हुए हैं वो लोग वहां पे काम करते हैं, सर्विसेज देते हैं, तो उनका जो इनकम जो होते हैं हम इसके अंदर जब निकालते हैं, ऐड करते हैं, तो ये हमारे इकोनॉमी क्या बन जाते हैं, ग्रॉस National income बन जाते हैं। क्या बन जाते हैं, ग्रॉस नेशनल। नेशनल क्यों बन जाते हैं, क्योंकि ये इसमें बाहर के कंट्री में जितने भी हमारे लोग काम करते हैं उसकी इनकम को क्या करते हैं हम ऐड करते हैं, तो ये ऐड करने से क्या बन जाते हैं, ग्रॉस National income बन जा, बन जाते हैं, ठीक है। जब आप ग्रॉस डोमेस्टिक से नेशनल की तरफ चले जाते हैं तो आपकी ये जो N F I, N F I means की net factor income from abroad, तो आप डोमेस्टिक से नेट की नेशनल को निकालेंगे तो इसका साइन क्या हो जाते हैं, पॉजिटिव आते हैं, ठीक है। अब डोमेस्टिक इनकम के ऊपर से आप अपने National income को निकाल रहे हैं तो एनएफआई क्या करना पड़ेगा, प्लस करना पड़ेगा, ये करना क्यों नहीं पड़ेगा, जो बाहर से इनकम आ रहे हैं उनको ऐड करना पड़ेगा, तब जाके आपकी National income आ जाएगी। तो यहाँ पे साइन किस चीज़ का आएगा? पॉजिटिव साइन आएगा, प्लस साइन आएगा। क्यों? क्योंकि हम एन एफ आई ए को यहाँ पे ऐड करते हैं। ठीक, ये हो गया डोमेस्टिक टू नेशनल। ठीक है, डोमेस्टिक इनकम से National income को निकालने का तरीका। अगर आपको National income से डोमेस्टिक इनकम को निकालना है तो क्या करना पड़ेगा? ठीक है, पूरे होल इकोनॉमी में जितने भी कंट्रीज से इनकम आते हैं जाते हैं, ठीक है, उन सब में से हम अगर हमारे डोमेस्टिक इनकम ही कितना रहते हैं तो हम क्या करेंगे, जहाँ जितने भी बाहर से हमारे यहाँ इनकम आए हैं, ठीक है, हम उन सबको क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे। क्या करेंगे? सब्ट्रैक्ट करेंगे, माइनस करेंगे। तो जब हम नेशनल से हमारे डोमेस्टिक की वैल्यू निकालते हैं तो हम N F N F I A को क्या करते हैं, माइनस करते हैं, मीन्स की इस चीज को हम सब्ट्रैक्ट करते हैं। ये हो गया डोमेस्टिक से नेशनल की तरफ। अब यहाँ पे देखो एनडीपी नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट, ठीक, नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट में, हाँ एनडीपी नहीं, यहाँ से यहाँ से, क्योंकि ये दोनों सेम है ना, G G same, gross gross same है, मींस की ग्रॉस मतलब इसमें डिप्रिसिएशन क्या होगा, इंक्लूड होगा। P product P product same, MP MP दोनों सेम, मींस की इसमें इनडायरेक्ट टैक्स इंक्लूड होंगे, सब्सिडीज सब्ट्रैक्ट होंगे, ठीक है। मगर देखो यहाँ पे डी जो लगाया हुआ है डोमेस्टिक और यहाँ पे एन लगाया हुआ है, इस एन का मतलब होते हैं नेशनल, इस डी का मतलब होते हैं डोमेस्टिक, इस एन का मतलब होते हैं नेशनल। तो जब हम जीडीपी में से जीएनपी को निकाल निकालेंगे, जीडीपी से हम जीएनपी को निकालेंगे तो हम क्या करेंगे, डायरेक्ट डोमेस्टिक से हम नेशनल की तरफ चले जाते हैं तो हम किस चीज को ऐड करते हैं, एनएफ एनएफआईए को क्या कर देते हैं, ऐड कर देते हैं, ठीक है। एनएफआईए का मतलब क्या होता है, national factor income from abroad, ठीक है। ये हो गया GDP at GNP at market price, ठीक है। इसी तरह net national income, net national product at MP, इस चीज को निकालते हैं तो हम क्या निकालते हैं, अब नेट और नेट तो सेम है, नेशनल और नेशनल तो सेम है, ठीक है। अब हमें ग्रॉस से नेट की तरफ आना है, तो ग्रॉस से नेट की तरफ आते हैं तो क्या निकालते हैं, जब हम ग्रॉस से नेट की तरफ जाते हैं तो हम डिप्रिसिएशन को क्या कर देते हैं, सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, ठीक। ये वैल्यू आ गया कि नहीं आ गया, ये हो गया हमारे। अगर आपको एनएनपी एट मार्केट प्राइस निकालना है तो क्या करना पड़ेगा, एनएनपी मींस ग्रॉस में से ग्रॉस में से ग्रॉस में से डिप्रिसिएशन को जब एक्सक्लूड करेंगे तो आपको नेट के वैल्यू आ जाएँगे, नेट National Income का, ठीक। अगर आपको ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट निकालना है तो आपको जीडीपी ग्रॉस तो है आपके पास, डोमेस्टिक के ऊपर आप क्या करेंगे, अपने एनएफआई को, ठीक है, जो इनकम आपको बाहर से आ जाते हैं उस चीज को क्या करना है, इंक्लूड करना है, ठीक। अगर हम ग्रॉस से नेट की तरफ आ जाते हैं तो डिप्रिसिएशन को सब्ट्रैक्ट करते हैं और नेट से जब हम ग्रॉस की तरफ चले जाते हैं, जब ग्रॉस वैल्यू निकालना होते हैं, जिस किसी का भी ग्रॉस वैल्यू निकालना होता है, वहाँ पे हम डिप्रिसिएशन को ऐड करते हैं और नेट को, नेट के दौरान हम डिप्रिसिएशन को एक्सक्लूड करते हैं। अब देखो, अब यहाँ पे मार्केट प्राइसेस और जो, जो कि हमने प्रीवियस लेक्चर में क्या किया था, डिस्कस किया था, ठीक है। मैं यहाँ पे आपको रिकेप के लिए फिर दोबारा इस्तेमाल करूँगा। अगर आपको मार्केट प्राइस से जीडीपी एट मार्केट प्राइस से आपको निकालना है, जीडीपी एट फैक्टर कॉस्ट निकालना है, ठीक है, तो इस टाइम आप क्या करेंगे, जीडीपी, ठीक है, जीडीपी एट मार्केट प्राइस से factor cost, GDP at factor cost निकालना है तो क्या करेंगे, माइनस इनडायरेक्ट टैक्स, ठीक है, इनडायरेक्ट टैक्स को आप निकालेंगे और प्लस क्या करेंगे, आप अपने सब्सिडीज को इस चीज के ऊपर क्या करेंगे, ऐड करेंगे, ठीक है। इससे आ जाएँगे आपको फैक्टर कॉस्ट। जीएनपी आपको एनएनपी एट मार्केट प्राइस से आपको एनएनपी एट फैक्टर कॉस्ट निकालना है तो, तो भी यही निकाल करना है कि आपको इनडायरेक्ट टैक्स को इंक्लूड करना, एक्सक्लूड करना है और सब्सिडीज को इंक्लूड करना है। और इसी तरह GNP at, GNP at market price से आप जीएनपी एट फैक्टर कॉस्ट को निकालना है तो आपको फिर वही करना है, क्या निकालना है, इनडायरेक्ट टैक्स को एक्सक्लूड करना है और सब्सिडीज को ऐड करना है। इसका मतलब ये है कि आप अगर फैक्टर मार्केट प्राइस से फैक्टर कॉस्ट को निकालना है तो इनडायरेक्ट टैक्स को माइनस करना होता है और सब्सिडीज को क्या करना है तो आपको इंक्लूड करना होता है। इसी तरह आप फैक्टर कॉस्ट से मार्केट प्राइस को क्या करना है, मार्केट प्राइस की जीडीपी को क्या करना है, जीडीपी एट फैक्टर कॉस्ट से आप जीडीपी एट मार्केट प्राइस को कन्वर्ट करना है तो आप उस टाइम पे आपने जो इनडायरेक्ट टैक्स को क्या किया था, सब्ट्रैक्ट किया था, उस टाइम पे आप इसको क्या करेंगे, ऐड करेंगे, ठीक है, और सब्सिडीज को क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे। ये जो साइन का मैंने यहाँ पे अलग से बनाया था, इसीलिए बनाया था ताकि आपकी कंफ्यूजन क्या हो जाए, क्लियर हो जाए, ठीक है। मुझे नहीं लगता है कि आप इस लेक्चर को सुनने के बाद आपकी GDP at factor cost at GDP at market cost में कोई कंफ्यूजन रहे या आप जीडीपी एट मार्केट प्राइस या NDP at market price में ग्रॉस और नेट वैल्यू में कोई कंफ्यूजन रहे, ऐसा भी पॉसिबल नहीं है। और या डोमेस्टिक से जब National income को हम निकालते हैं तो भी वहाँ पे क्या आपके कंफ्यूजन रहेंगे? मुझे लगता है कि नहीं रहेंगे इस लेक्चर को फुल देखने के बाद। इसी तरह अब यहाँ पे देखो GDP at factor cost. GDP at factor cost में तो हम जब फैक्टर कॉस्ट निकालते हैं तो सब्सिडीज को ही ऐड करते हैं, यहाँ पे सब्सिडी ऐड होंगे और क्या होंगे, हमारे इनडायरेक्ट टैक्स को सब्ट्रैक्ट करेंगे। प्लस जीडीपी जब हम निकालते हैं तो इसमें और एक चीज इंक्लूड होते हैं, जैसे कि हम मार्केट प्राइस के दौरान क्या किया था, डिस्कस किया था, सेम डिस्कशन यह, यहीं पे भी करेंगे, ठीक है। इसमें भी डिप्रिसिएशन क्या होंगे, इंक्लूड होंगे। क्यों? क्योंकि ग्रॉस डोमेस्टिक है, ग्रॉस में हमेशा क्या होते हैं, डिप्रिसिएशन को इंक्लूड किया जाते हैं। ये देखो ग्रॉस नेट से आप ग्रॉस को निकालते हैं तो आपकी डिप्रिसिएशन को क्या कर रहा है, प्लस कर रहे हैं, मीन्स की ऐड कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे जीडीपी एट फैक्टर कॉस्ट निकालते हैं तो यहाँ पे डिप्रिसिएशन को क्या करते हैं, ऐड करते हैं। अगर आपको net domestic product at factor cost निकालना है, ठीक है, अब जितने भी फैक्टर कॉस्ट यहाँ पे है इन सब में क्या है, हमारे सब्सिडीज इंक्लूड है और इनडायरेक्ट टैक्स एक्सक्लूड है, ये तो आपको ऑलरेडी पता होना चाहिए, ठीक है। अब देखो NDP at factor cost, gross D D तो सेम है दोनों का, पीपी दोनों का सेम है, एफसी एफसी दोनों का सेम है। मसला क्या है कि यहाँ पे जो नेट है यहाँ पे ग्रॉस है, तो हम डायरेक्ट देखेंगे ग्रॉस से जब नेट की तरफ जाएंगे, ये मीन टोटल से जब हम एग्जैक्ट एक सिंगल वैल्यू के ऊपर आ जाते हैं तो हम डिप्रिसिएशन को जीडीपी में से, इस जीडीपी में से डिप्रिसिएशन को क्या करेंगे, एक्सक्लूड करेंगे, ठीक है। ठीक, ये चीज आपको समझ में आए। इसी तरह आपको ये जो है ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट मींस कि यहाँ पे आपने पहले क्या किया था, जीडीपी के बारे में, ग्रॉस डोमेस्टिक के बारे में, जी जी तो दोनों में सेम है, ठीक, जी जी इसमें भी सेम है, तो पीएफसी भी इसमें दोनों में सेम है, तो डिफरेंस कहाँ है, यहाँ बीच वाले एन और डी में। तो जब आपको नेशनल का वैल्यू निकालना है तो आपको क्या करना होता है, डोमेस्टिक जो इनकम आपके पास जनरेट किया है उसके ऊपर जो बाहर से इनकम आते हैं उस चीज को हमें क्या करना होता है, इस चीज के ऊपर ऐड करना होता है। तो बाहर से जो इनकम हमें क्या आ जाते हैं, आते हैं, तो उनको हम क्या बोलते हैं, net factor income from abroad, ठीक है, N F I A, national income, national factor income from abroad, ठीक है। तो एन एफ आई ए को हम क्या करते हैं, ऐड करते हैं, ठीक। इसी तरह ग्रॉस, ये भी नेशनल है, ये भी नेशनल है, ठीक, और ये भी फैक्टर कॉस्ट है, ये भी फैक्टर कॉस्ट है। और तो यहाँ पे ग्रॉस और National income के दौरान हम जब निकालते हैं तो क्या करते हैं, कुछ नहीं करते हैं, खाली डिप्रिसिएशन को ऐड करते हैं।
ठीक है, तो इस डिप्रिसिएशन को जब हम सब्ट्रैक्ट करते हैं तो हमें नेट का वैल्यू आ जाते हैं। ठीक है, ये थे आज के लेक्चर जो कि बहुत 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 इंपॉर्टेंट है इस कंसेप्ट को क्लियर करना। अगर इस टाइम पे आप क्लियर नहीं कर पा रहे हैं तो आप आगे जाके थोड़ा आपको जो कंसेप्ट इससे रिलेटेड होंगे वो आप समझने में थोड़ा दिक्कत करेंगे। तो इसीलिए मैं कहता हूँ कि इसको बार बार देखें, तब तक देखें जब तक आपको समझ में नहीं आते हैं। ठीक है, मैं यहाँ पे एक बार फिर से रिवीजन करूंगा कि जब आप ग्रॉस वैल्यू से नेट वैल्यू की तरफ आएंगे, ठीक है, ग्रॉस में से आप नेट को निकाल नेट वैल्यू निकालेंगे तो हम डिप्रिसिएशन को क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे। अगर हम आपके पास नेट वैल्यू है और आपको निकालना है ग्रॉस वैल्यू, मींस की टोटल वैल्यू निकालना है, तो डिप्रिसिएशन आप क्या करेंगे, ऐड कर देंगे, प्लस कर देंगे। ठीक है, इसी तरह डोमेस्टिक वैल्यू, डोमेस्टिक मींस कि आपकी टेरिटरी के अंदर जितने भी गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस किए हुए आपको निकालना है, पूरे इकोनॉमी में बाहर से भी इनकम आ रहे हैं उन सब का निकालने का, उन सब जब ऐड करते तो उसे हम National income कहते हैं। ठीक है, तो उस दौरान जितने भी बाहर से इनकम आ रहे हैं उसको आपको क्या करना होता है, ऐड करना होता है। जो बाहर से इनकम आते हैं उसे हम क्या कहते हैं, N F I A, national factor income from abroad. ठीक, इसी तरह नेट से डोमेस्टिक को आप निकालना है, टोटल जो आपके पास इनकम आया है उसमें से आप निका, निकालना चाहते हैं कि आपकी कंट्री में ही कितने प्रोड्यूस हुए हैं, ठीक है, कितने वैल्यू गुड एंड सर्विसेज का हुआ है, तो उस दौरान आप जितने भी बाहर से इनकम आ जाते हैं उस चीज को क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे। बहुत इजी है, बहुत इजी। ठीक है, इसको बिल्कुल ये मिक्स मत करो, अलग अलग से मैंने इसीलिए यहाँ पे तीन ये पार्ट बना के इसीलिए समझा कि यहाँ पे साइड में साइन भी आपको अलग से बनाया। ठीक है, नहीं तो मैं अगर इस साइड साइड को नहीं यहाँ पे शो करता तो आपको तो यहाँ पे बहुत सारे कंफ्यूजन होते हैं। ठीक है, मैंने इसीलिए यहाँ पे इस चीज को क्या किया था, पहले शो किया था ताकि कोई कंफ्यूजन बाद में ना हो। तो आप नेशनल से डोमेस्टिक को करते हैं तो जो भी बाहर से इनकम आती है जिसे हम एन एफ आई कहते हैं उसको सब्ट्रैक्ट करते हैं। ठीक है, इसी तरह फैक्टर मार्केट प्राइस से, जो कि हम प्रीवियस लेक्चर में ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं अलग से, तो यहाँ पे मैं आपको जस्ट रिकेप के लिए क्या किया हूँ, एक्सप्लेन कर रहा हूँ। ठीक है, तो जब आप मार्केट वैल्यू, जब आप मार्केट प्राइस से आप फैक्टर प्राइसेस को निकालते हैं तो ठीक है, तो उस दौरान क्या करेंगे आप, इनडायरेक्ट टैक्स को एक्सक्लूड करेंगे और सब्सिडीज को आप क्या करेंगे, इंक्लूड करेंगे। ठीक है, इसी तरह जस्ट अपोजिट है फैक्टर जो कॉस्ट होते हैं, जैसे कि आपको निकालना है एनएनपी, ठीक है, एनएनपी एट फैक्टर कॉस्ट को निकालना है। ठीक है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे देखो एनएनपी एन एनएनपी आपको फैक्टर कॉस्ट के लिए निकालना है। ठीक है, तो आपके पास है, आपके पास ऑलरेडी पड़ा हुआ है एनएनपी एट मार्केट प्राइस ये वैल्यू आपके पास ऑलरेडी है, मगर आपको निकालना है एनएनपी एट फैक्टर कॉस्ट उस दौरान आपको क्या करना है? ये दोनों तो सेम है एनएनपी एनएनपी सेम है तो डिफरेंसेस क्या है? एमपी और एफसी में। तो जब एमपी और एफसी में डिफरेंसेस होते हैं तो आपको क्या करना होते हैं? इनडायरेक्ट टैक्स और सब्सिडीज का सब्सिडीज को क्या करना होता है? एक को ऐड करके, एक को सब्ट्रैक्ट करके इसका वैल्यू निकालना होता है। तो हमने क्या कहा था कि अगर आपको फैक्टर कॉस्ट निकालना है तो इनडायरेक्ट टैक्स को क्या करना होता है? सब्ट्रैक्ट करना होते हैं, ठीक है? और सब्सिडीज को क्या करना पड़ता है? ऐड करना पड़ता है, ठीक? तो सब्सिडीज जब हम ऐड करेंगे तो इससे हमें direct NNP at factor cost आ जाती है। इसी तरह जीएनपी एट फैक्टर कॉस्ट को आपको निकालना है, ठीक है? तो उस दौरान आप क्या करेंगे? जीडीपी एट फैक्टर कॉस्ट, ठीक है, और market price minus indirect tax plus subsidies. इसी तरह आपको, आपके पास है, आपके पास फॉर एग्जांपल आपको निकालना है एनएनपी, ठीक है, NNP NNP at market price निकालना है, ठीक है, मगर आपके पास क्या पड़ा हुआ है? आपके पास NNP NNP at factor cost तो ऑलरेडी आपके पास क्या है? अवेलेबल है, ठीक है, ये चीज आपके पास अवेलेबल है। तो आप क्या करेंगे? एनएनपी एट मार्केट प्राइस निकालने के लिए जब हम मार्केट प्राइस निकालते हैं तो हमारे इनडायरेक्ट टैक्स को क्या करते हैं? इनडायरेक्ट टैक्स को हम इंक्लूड करते हैं, मींस की ऐड करते हैं, और सब्सिडीज को हम क्या करते हैं? सब्ट्रैक्ट करते हैं। होप आप लोग इस चीज को क्लियरली विदाउट कंफ्यूजन आप लोगों ने इस चीज को समझा होगा, ठीक है। फिर भी इसके बाद जितने भी कंफ्यूजन रहते हैं आप मुझे इनबॉक्स में अपना ये जो क्वेश्चन या कंफ्यूजन जो जिसे हम कहते हैं वो वहाँ पे ड्रॉप करिए, ताकि मैं उस चीज़ को पढ़ के वहाँ पे आपको दोबारा से एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा। और, और वो हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में भी आप लोग क्या कर सकते हैं, क्वेश्चन ड्रॉप कर सकते हैं, वहाँ पे भी मैं रिप्लाई पक्का दूंगा, ठीक है। और भी अगर समझ में नहीं आ रहे तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं, ग्रुप ग्रुप में मेरा नंबर भी ऑलरेडी एडिट है, ठीक है। तो इसके बाद हम प्रीवियस लेक्चर में भी इससे रिलेटेड ही कुछ पढ़ेंगे। National income एक करंट प्राइजेस पे होते हैं तो उसे क्या कहते हैं, एक होते हैं बेस ईयर के प्राइजेस पर होते हैं उसे हम क्या कहते हैं, तो उनके बारे में हम बाद में डिस्कस करेंगे। तो आज के जो टॉपिक थे बहुत ही इम्पोर्टेंट और बहुत ही कंफ्यूजन है, मगर जब आपको समझ में आते तो लगते हैं। तो इसके साथ हम फिर कल मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, नेक्स्ट ऑनलाइन क्लासेस में। अल्लाह हाफिज़।